हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का science and fun 9 10th 11th के यूट्यूब चैनल पे, जहां पे हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो class 9th वालों के लिए उनका सबसे चहेता चैप्टर the French revolution लेके आई हूं मैं आज की क्लास में। इसका लेक्चर 1 करेंगे आज हम, और पहले दो टॉपिक एनसीईआरटी के एकदम खत्म कर लेंगे। लेकिन बच्चों, इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मेरी एक सलाह है जो आप मान लेंगे तो बहुत फायदे में रहेंगे। वो ये है कि देखिए बेटा, SST is a theory subject which needs self study. Yes, सबसे पहली चीज हमें पता क्या लगता है, हमें सामने वाले टीचर का समझ नहीं आ रहा है, अरे यार ये कैसे बोल रहा है, अरे यार इसकी गलती है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सबसे बड़ी गलती हमारी होती है कि जब हम, जब भी हम किसी का लेक्चर सुनते हैं तो उसके बाद हम सेल्फ स्टडी नहीं करते हैं। हमें लगता है हमने सुन लिया, अरे हमें हो गया, क्योंकि मैं उस एज से गुजरी हूँ, मैंने भी ये चीज़ देखी है। जो हमारी मैम पढ़ाती थी हमें उस टाइम तो लगता था अरे यार सब कुछ आ गया, एकदम चकाचक हो गया, लेकिन आफ्टर that मैं बिल्कुल सेल्फ स्टडी नहीं करती थी तो मैं सब कुछ भूल जाती थी। You know, एक चीज़ पक्की नहीं होती है। तो यहाँ पे भी जैसे आप ग्लू लगाते हो, उसके बाद उस, उस पर्टिकुलर पेपर को उस पर पेंट भी करते हो, छोड़ते हो ना सूखने के लिए, तो यहाँ पे भी वही चीज़ है। अगर आपको अपने कंसेप्ट्स को एकदम बढ़िया करना है तो आपको सेल्फ स्टडी करनी पड़ेगी। मैं राय यही दूंगी, इस लेक्चर को सुनने के बाद जब तक लेक्चर 2 आएगा, नेक्स्ट, जैसे आज मंडे है तो मंडे ही आएगा, ऐसा होगा एक एक वीक के गैप में या एक वीक में दो ऐसे Videos आएंगी जिसमें आप क्या कर सकते हो, उस पर्टिकुलर टाइम गैप में इस लेक्चर को अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो, अच्छे से बिल्कुल, ठीक है ना। इसके क्वेश्चन आंसर्स, इसके एमसीक्यूज, इसके बीच में जितने भी, इस पोर्शन में से जितने भी क्वेश्चन आंसर बनेंगे वो सब आप कर सकते हो। तो हम दो चेक-, अ, दो टॉपिक हम एनसीईआरटी के करने वाले हैं, एक FRENCH SOCIETY और दूसरा द आउटब्रेक ऑफ रेवोल्यूशन। तो देखिए, सबसे पहले चैप्टर को शुरू करने से पहले एक क्वेश्चन दिमाग में आता है, क्योंकि मैं भी बच्ची थी तो मेरे भी आया था कि यार हम लोग इंडिया में रहते हैं, इंडिया में पढ़ते हैं, इंडिया क-, की हिस्ट्री पढ़ना you know, uh, necessary होना चाहिए, तो फ्रांस की क्यों पढ़ा रहे हो, क्या करेंगे हम फ्रांस की रेवोल्यूशन को जान के। लेकिन बच्चों, फ्रांस की रेवोल्यूशन इतनी फेमस हुई, इतनी ज़्यादा मोटिवेटिंग रही, इंस्पायरिंग रही पूरे वर्ल्ड के लिए कि उन्होंने कहा नहीं भाई, हिस्ट्री में तो डालनी पड़ेगी। यहाँ के कॉमन ऑर्डिनरी पीपल ने मोनार्की को उठा पटका, और वो भी एक बार नहीं कई बार, बार बार इनके देश में मोनार्क आए, बार बार इनके देश में डिक्टेटर आए, और बार बार इन्होंने अपने आप को रिपब्लिक घोषित किया, उसके लिए फाइट किया और खुद रिपब्लिक होके भी दिखाया। तो this was the most inspiring and motivating part of this revolution, इसीलिए हम इसको पढ़ते हैं, अ, हमारे हिस्ट्री में।
Let's begin. आपकी एनसीईआरटी में सबसे पहले एक you know introduction column दिया हुआ है जहां पे एक ये एक्सट्रैक्ट है। बेटा ये जो एक्सट्रैक्ट है ये एक्चुअली आप आगे पढ़ोगे, I think the outbreak of revolution वाले पोर्शन में ही आएगा, तो वहां से उठाया हुआ ये एक एब्स्ट्रैक्ट है, एक एक्सट्रैक्ट है आई मीन, जहां पे आपको लगेगा अरे यार ये क्या पढ़ा रहे हैं, अरे यार ये क्या शुरू हो गया। तो बेसिकली जैसे व्लॉग्स में या मूवीज में कमिंग अप आता है ना, ट्रेलर आता है, तो this is basically a trailer in which on the morning of Bastille Day 1789 the city of Paris was in a state of emergency. Paris में क्या हुआ? पेरिस में ना र्यूमर्स आए। The king had commanded the army to manoeuvre into the city. कह रहे हैं राजा ने घोषित किया कि भाई ट्रूप्स घुस जाए पेरिस में और सब तबाह कराए। र्यूमर्स थे, र्यूमर्स का मतलब होता है अफवाहें। Unfold that he would shortly order the army to open fire upon the citizens. तो भैया लोगों को ये सुनने में आया कि ये तो भाई जो ट्रूप्स आएंगे ना ये हम पे ओपन फायर भी कर देंगे, तो ये डर गए। Men and women both decided to form people's militia and broke into several government buildings in search of arms. तो क्या हुआ, जो ऑर्डिनरी लोगों थे इन्हें ग्रुप्स बनाए और ये चल पड़े you know protest करने, रेवोल्यूशन करने, घुस गए गवर्नमेंट बिल्डिंग्स में। द बेसाइल, बेसाइल का मतलब जेल है जहाँ पे उनके कमांडर को मार दिया गया बाय द ऑर्डिनरी पीपल के groups, and the prisoners were released. और जो जेल में प्रिजनर्स थे, ऑल्दो सिर्फ सात इन नंबर थे, सेवन इन नंबर, लेकिन उनको निकाल दिया गया, उनको फ्री कर दिया गया। क्यों? क्योंकि ऑर्डिनरी लोगों ने कहा ना तो हम राजा को मानते ना उनके की गई जस्टिस को हम मानते। तो ये दिखाने के लिए उन्होंने उनके जो कैदी थे उनको भी रिहा कर दिया। The Bastille was hated by all as it stood the autocratic power of the king. क्योंकि भाई ऑटोक्रेटिक पावर ने इसमें लोगों को डाला था। The next day Paris and the countryside both saw extreme turmoil. The general public was protesting about the high value of bread. लेकिन आप देखो ना, किसी भी देश में अगर वॉर का माहौल आ जाए तो खाने की तो कमी हो ही जाती है। तो बस यही एक सिचुएशन आ गई जिसकी वजह से इवेंट्स जो थे वो चलते गए और फ्रांस का राजा जो था वो एग्जीक्यूट किया गया, मारा भी गया। अब देखो आप कहोगे ना कि अभी एंट्री तो हुई नहीं, राजा का मरना दिखा दिया। तो this was the highlighted part, trailer part, जो हम लोग इस, इस चैप्टर वालों ने एक्चुअली इतना पुराना ही डाल दिया था। अब तो हम कमिंग अप, हमें लगता है नया नया डाल रहे हैं, बट ये एक्चुअली कमिंग अप है कि आगे आने वाले चैप्टर में क्या होने वाला है। ये पहले ही बता दिया कि राजा मर जाएगा, कैसे मरेगा, क्या होगा। उन्होंने कटप्पा, बाहुबली ने कटप्पा को मारा, क्यों मारेगा, कैसे मारेगा, जानने के लिए देखिए। तो जानने के लिए देखिए कि कैसे मरे, क्या हुआ, एक्चुअल रीजन क्या था। चलिए, तो first topic of your NCERT, और NCERT is divided in multiple topics. I think six topics are there in this chapter. तो this is the first topic of NCERT.
French society during the eighteenth century. तो कैसी थी फ्रांस की सोसाइटी एटीन सेंचुरी में? तो बेटा जी जो फ्रांस था ना वो तीन स्टेट्स में डिवाइडेड था। First state, second state and the third state. ठीक है, फर्स्ट स्टेट के जो लोग थे वो थे बच्चों क्लर्जी। कौन होते हैं क्लर्जीज? क्लर्जीज वो सारे लोग होते हैं जो कहीं ना कहीं चर्च से कनेक्ट करते हैं, चर्च ऑफिशियल्स, चाहे वहां के पादरी हो, फादर, चाहे फादर हो, चाहे वहां पे कन्फेशन लेने वाले हो, तो सारे चर्च ऑफिशियल्स जो होते हैं वो आते हैं क्लर्जीज में और ये कंसीडर करते हैं, कंसिस्ट करते हैं फर्स्ट स्टेट की सोसाइटी। तो our French society is divided among three states. First one is clergies and they were the church officials. ठीक है, अब सेकंड स्टेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आते थे nobilities. Now who were nobles? Who were nobilities? Nobles were a hereditary position. देखिए बेटा, हेरिडेटरी का मतलब होता है पापा से बेटा, बेटा से उसका बेटा। अब हेरिडेटरी का मतलब यहाँ पे ये हो गया, जैसे for example my surname is Reema Ghai, but before that my surname was Reema Chawla, तो ये मुझे मेरे फादर से मिला, राइट right? और मेरे मतलब ये तो चलो लड़कियों का अलग हो गया, लड़कों का तो वो कैरी फॉरवर्ड होता है। तो सेम गोज फॉर नॉबिलिटी। एक टाइम पे नॉबिलिटी अर्न की गई एंड then वो खानदानी हो गई, वो चलती गई चलती गई चलती गई, समझ रहे हो? तो ये nobility basically a class of people है जो एक्चुअली बाय बर्थ मिलने लग गया आफ्टरवर्ड्स। तो ये हो गए नॉबल्स। थर्ड स्टेट में आते थे बच्चों, अब यहाँ पे ना सारे, पहली बात तो कॉमन पीपल लिख देती हूँ मैं कि जितने भी और सिटीजन्स बचते थे वो सारे आते थे बच्चों इसमें, ठीक है। हम्म, तो ये थे कॉमन पीपल। अब कॉमन पीपल में आगे जाके तीन कैटेगरीज आती हैं। इन कैटेगरीज का ऐसे कोई नाम नहीं है, लेकिन जैसे सबसे पहले आ गए बिजनेसमैन बड़े बड़े, आर्टिशियंस बड़े बड़े, यहाँ पे आ गए आपके फार्मर्स, पेजेंट्स, छोटे मोटे काम करने वाले, और यहाँ तो बिल्कुल ही लो क्लास, लैंडलेस लेबर्स, फार्मर्स। तो बेसिकली अगर हमारे भाषा में बोलें तो ये पुअर सेक्शन था, ये मिडिल क्लास सेक्शन था, और इसमें सारे प्रोफेशनल्स भी आते थे, टीचर, डॉक्टर। ये रिचर क्लास सेक्शन था। तो ऐसे ये भी तीन पार्ट्स में डिवाइडेड थे। बिजनेसमैन वाला मतलब कि थोड़ा रिच क्लास, फार्मर्स पेजेंट्स वाला यानी कि middle class, and the third one was large farm landless farmers actually, जो लोग बिल्कुल ही गरीब हुआ करते थे। ठीक है, तो this is how the French society is divided among three major estates. Let's read them. During the 18th century, the French society was divided into three groups. These groups were called estates. The three types of estates were first estate, second estate and third estate. First estate में आते थे clergies that belong to first estate of the French society. Clergies were the group of persons who were invested with special functions in the church, जैसे कि fathers and other members of the church. Nobility belonged to the second estate of the French society. Nobilities were hereditary and hence a person could get nobility by birth. तो पैदा होने के साथ ही आपको nobility मिल जाती थी. And hence a person could get nobility by birth. However, new members were also awarded nobility by monarchy after paying heavy taxes. आप nobilities को परचेज भी कर सकते थे, कुछ नहीं करना आपको, सरकार को बहुत पैसा देना है, और यहाँ पे सरकार थे monarch. Service to the monarchy, that is nobility, could be purchased also. ये nobility नहीं है, ये nobility है। I am sorry. <laughs> Nobility could be purchased also. Third estate में आते थे बड़े businessman, merchants, court officials, lawyers etcetera. ये फर्स्ट कैटेगरी में थे थर्ड एस्टेट की। Peasants, artisans belong to second category of the third estate and इनको लोएस्ट क्लास कहा जाता था। लास्ट में लेबर, सर्वेंट्स वगैरह आ गए। Now the main part was, main part was ये जो सोसाइटी थी दोनों की दोनों, they were having some privileges. What privileges? They do not have to pay any kind of taxes to anyone. किसी को कोई भी टैक्स पे करना ही नहीं था। नॉबिलिटीज और क्लर्जीज को टैक्स पे नहीं करना होता था। जब मैंने नॉबिलिटी का बताया कैन बी परचेज, बच्चे सोच तो रहे होंगे क्यों ही खरीदेगा कोई, क्या ही बेनिफिट है। तो देख लो बच्चों, सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है यहाँ पे कि भैया इनको प्रिविलेजेस मिले हुए हैं कि सरकार जो भी टैक्स मांगेगी, सरकार नहीं राजा जो भी टैक्स मांगेगा वो कौन पे करेगा?
फर्स्ट और सेकंड स्टेट पे नहीं करेगा। सारा का सारा टैक्स जो पे किया जाएगा वो किया जाएगा थर्ड स्टेट के द्वारा। लग गए इनके, समझ रहे हो? हाँ, अगला, अब देखिए, अब आप कहोगे ये क्या नाम लिखे हैं पीले पीले कलर में, सब बता रहे हैं मेरी जान, सब बता रहे हैं। देखिए, members of the third estate had to pay all types of taxes including titis and taille. Clergy and nobility were privileged class. They had certain special privileges in addition to feudal privileges. They were exempted from paying any type of taxes. They paid feudal taxes extracted after the members of the third estate. Feudal taxes का मतलब हो गया बचे कुचे taxes जो लैंड के ऊपर देने होते हैं, सिर्फ वही ये लोग पे करते थे, अदरवाइज सारे टैक्सेस जो थे वो पे किए जाते थे by the first, uh, third estate only. Now what is tithe? It is a type of tax जो कौन कलेक्ट कर रहा है? फर्स्ट स्टेट वाले। किससे? थर्ड स्टेट वालों से। तो the tax collected by churches which was called for peasants in the 18th century French society, तो इसे कहा जाता है तिथिस। ठीक है, next is taille. It is a type of direct and indirect tax. पहली बात तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स बता देते हैं। डायरेक्ट टैक्स होता है वो टैक्स जिसको आप डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करते हो, जैसे कि इनकम टैक्स, हाउस टैक्स, या आप डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करते हो। ठीक है, अब इसके बाद आता है आपका, uh, which was paid to the state by members of third estate. अच्छा, टेली आता है, डायरेक्ट आता है, मैं कंफ्यूज हो गई <laughs> कि मैं इनडायरेक्ट बताना ही भूल गई। डायरेक्ट जो हम सीधा गवर्नमेंट को दे रहे हैं, यानी कि गवर्नमेंट को दिया directly, house tax, income tax. लेकिन इनडायरेक्टली आप मैकडी में बर्गर खाने गए हो, कभी गए होगे, बर्गर लिखा होता है 29 रुपीज, लेते हैं आपसे 34, 37 रुपीज। वो जो रेस्ट ऑफ द अमाउंट होता है वो टैक्स का होता है। वो मैकडी वालों को हम गालियां तो देते हैं लेकिन वो अपने पास नहीं रखते हैं, वो जाके देते हैं सरकार को। जी हाँ, तो वो होता है इनडायरेक्ट टैक्स जो हम दे किसी और को रहे हैं और वो आगे कैरी फॉरवर्ड कर रहा है टू द गवर्नमेंट। तो बेसिकली एक डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स है which was paid to the state by members of third estate in French society in the 18th century. Taille was levied on items जो कि डेली कंजम्पशन पे यूज होती थी, जैसे कि आपका टोबैको, सॉल्ट एटसेट्रा। बेटा जी आप एक टॉफी भी खरीद के लाते हो ना कभी, उसका एमआरपी देखना, उसके एमआरपी में लिखा होता है rupee 1 including all the taxes, inclusive of all the taxes. ठीक है, अब आता है livre. Livre was the unit of currency France, जो 1794 में डिसकंटिन्यू हो गई थी।
खत्म हो गई थी, इसके बाद इसका यूज नहीं हुआ था। तो livre was the currency of France which was discontinued after 1794। One marker आते हैं इन तीनों में से ही। सॉर्टेड, क्लियर। चलिए अब हम एंट्री देते हैं हमारे राजा जी को। लुई 16 बिलोंग करते थे बर्बन फैमिली से। Bourbon is a you know dynasty, राजघराना ऑफ किंग्स, और ये बने फ्रांस के रूलर 1774 में। By that time, long years of war, maintenance of the palace of Versailles made the treasury empty. देखिए बच्चों क्या हुआ, इन्होंने अपने पैलेस में खूब पैसा लगाया, इन्होंने वॉर्स में हेल्प करा, 13 अमेरिकन कॉलोनी से जो वॉर हुई थी, इसमें इनका सारा पैसा जो था वो खर्च हो गया, जिसकी वजह से मतलब ये लोग पहले तो 13 अमेरिकन कॉलोनीज के साथ यू नो हेल्प कर रहे थे इनको ब्रिटेन से बचाने में। Louis 16 raised debt of treasury to more than 2 billion livre, और इस सब में इन्होंने उधार लिया 2 बिलियन लिवरेज का। Livre was the currency, 2 billion livres का, ये सारे के सारे यू नो, अ, खर्चों को ओवरकम करने के लिए। लेंडर्स टू द स्टेट, अब जिन्होंने लोन दिया वो चार्ज करने लग गए 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट, जिससे सिचुएशन जो थी वो और खराब हो गई। मेरे बच्चों अगर सिचुएशन खराब होती है सरकार में, देश में, फाइनेंशियली, तो सरकार की सिर्फ एक ही इनकम का सोर्स होता है, वो होते हैं टैक्सेस। टैक्स कलेक्ट करना। अगर वो टैक्स कलेक्ट करेंगे तभी उनकी क्या होगी, इनकम होगी बच्चों। क्लियर है? तो यहाँ पे भी क्या हुआ, इन एक्सपेंसेस को मेंटेन करने की वजह से स्टेट को इंक्रीज करने पड़े टैक्सेस, जिसकी वजह से गुस्सा आ गया थर्ड स्टेट वाले लोगों को। क्योंकि बच्चों टैक्स अगर बढ़ाओगे तो पे कौन करेगा, थर्ड स्टेट वाले लोग। On the whole, members belonging to third estate were oppressed class and had to bear all the burden of all types of taxes. Third estate को सारा का सारा बर्डन लेना पड़ा टैक्सेस का। The struggle to survive. अब क्या हुआ, नेक्स्ट टॉपिक, पॉपुलेशन बढ़ गई, 23 मिलियन से 28 मिलियन हो गई 1789 तक, जिसकी वजह से फूड ग्रेन्स की डिमांड बढ़ गई। Poor production of food grains, frequent drought, epidemics, बीमारियां, इन सबसे सिचुएशन और खराब हो गई, जिसकी वजह से प्राइस ऑफ ब्रेड बढ़ गया। और ये वहां की स्टेपल डाइट थी, major diet. Wages of worker did not keep the pace with the price rise. देखो बच्चों, अगर गुड्स के प्राइसेस बढ़ते और साथ साथ वेजेस भी बढ़ रही होती तो कोई फर्क ही ना पड़ता, लेकिन वेजेस लोगों की उतनी की उतनी थी, लेकिन गुड्स के प्राइसेस बढ़ गए थे, ये कारण था। इसकी वजह से पुअर और रिच के बीच में गैप क्रिएट हो गया और इससे आ गया सबसिस्टेंस क्राइसिस। तो क्वेश्चन आता है, what were the reasons for subsistence crisis?
ठीक है, सबसिस्टेंस क्राइसिस के क्या क्या कारण थे? पॉपुलेशन बढ़ गई, डिमांड बढ़ गई, गुड्स के प्राइसेस बढ़ गए, बीमारियां आ गई, जिसकी वजह से रिच और पुअर के बीच में गैप क्रिएट हो गया और आ गया हमारा सबसिस्टेंस क्राइसिस। चलिए एटीन सेंचुरी में बहुत सारे लोग जो बिलोंग करते थे थर्ड स्टेट में, वो लोग जो थे कमाते थे थ्रू ट्रेडिंग, ट्रेड कर करके गुड्स को बेचना खरीदना। तो बेसिकली यहाँ पे नई सोसाइटी का जन्म हुआ जो थी मिडिल क्लास सोसाइटी, जिसमें थे court officials, lawyers, administrative officials. पहले इतना प्रोफेशनलिज्म था नहीं ना, बाद में जाके प्रोफेशनल्स लोग का आना जाना हुआ। पेजेंट्स, लेबर, ये पार्टिसिपेट कर रहे थे रिवॉल्ट्स में क्योंकि टैक्सेस बढ़ गए थे, फूड की कमी हो गई थी। लेकिन इनके पास कि जो जितने भी ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे उनको राजा बार बार सप्रेस करता था, जिसकी वजह से social and economic order of society was disbalance और ऑप्रेस्ड एट द टाइम, क्योंकि ये लोग ना वैसे ही बहुत डिप्रेशन में थे कि यार सारा टैक्स तो हमें ही पे करना पड़ेगा। आप, आप ना एक बार शुरुआत से कट, कट शॉर्ट लो, तीन society, first second third. First और सेकंड ने टैक्स पे नहीं करना, थर्ड ने सारा टैक्स पे करना है। लुई सिक्सटीन आया, पैसा उड़ाया, मस्त उड़ाया, बहुत उड़ाया, अलग अलग चीज़ों में पैलेस को सुधार रहा है, लड़ाइयाँ लड़ रहा है, और उस सारे पैसों में इन्होंने क्या कर दिया, उधार रेस किया, उधार रेस किया, उस पर इंटरेस्ट देना पड़ा, इंटरेस्ट देना पड़ा, पैसा ज़्यादा चाहिए था, पैसा ज़्यादा चाहिए था, टैक्स बढ़ाया, टैक्स बढ़ाने की वजह से थर्ड स्टेट लोग ऑप्रेस्ड हो गए। People of middle classes were educated and believed that no privileges should be given by birth. कह रहे हैं भैया अब लड़ाई क्यों हो रही है प्रिविलेजेस के ऊपर? कह रहे हैं क्यों भाई, क्यों बाय बर्थ प्रिविलेजेस दे रहे हो? अगर देने ही है तो कोई, कोई टेस्ट रखवा लो ना, कोई मेरिट बेस्ड टेस्ट रखवा लो कि जो इसमें फुल मार्क्स लाएगा, जो इसमें जीतेगा। जैसे हमारे science and fun पे होने वाला है, डेली खेलो डेली जीतो, आज आ रहे हैं ना आशु सर समझाने, तो डेली खेलो डेली जीतो में यही तो होने वाला है। आपको एक टेस्ट देना है, जो भी उसमें सबसे ज्यादा अच्छे मार्क्स स्कोर करेगा उसको फ्री पेड बैच का एक्सेस मिलेगा। तो ऐसे यहाँ पे वो कह रहे कि आप प्रिविलेजेस दे दो कि भाई तू भाई इतना अच्छा पास हुआ है तो चल तेरे को कोई भी टैक्स पे नहीं करना, लेकिन बाय बर्थ क्यों दे रहे हो यार? फिलोसोफर्स जैसे कि John Locke, Jean Jacques Rousseau were envisaging a society based on freedom, equal laws and opportunity for all. The freedom of the 13 colonies in USA from Britain based on such ideas strengthened the thoughts of the philosophers. अब आए बीच में philosophers. Philosophers होते ना, philosophers आए philosophy झाड़ने, ये वो वाला सीन था। फिलोसोफर्स आए और उन्होंने काफ़ी मोटिवेट करने की कोशिश की, अ, जनता को। इन्होंने कुछ बुक्स भी लिखी, आइए देखते हैं। तो refuting the doctrine of divine and absolute right of the monarch, ये मेन आइडिया था किसका?
लॉके जी का, लॉकी जी का, लॉकी होते हैं ना लॉकी। तो इन्होंने कहा कि इन्होंने बनाई two treatise of government, one mark का क्वेश्चन है, और इनमें इसने कंसेप्ट दिया कि भैया ये जो भगवान के अवतार हम राजा को मान लेते हैं वो नहीं मानना है, और ये मोनार्की को जो पूजते हैं वो नहीं पूजना है। इसके ऊपर इन्होंने क्या बनाई किताब जिसका नाम था टू ट्रेटीज ऑफ गवर्नमेंट। दूसरे फिलोसोफर्स अब आ जाता है, बताओ क्या क्या बोला फिलोसोफर्स ने। तो पहले फिलोसोफर जॉन लॉक, दूसरे रोशे आ गए। इन्होंने कहा, इन्होंने क्या बनाई, सोशल कॉन्ट्रैक्ट नाम की किताब बनाई, जिसमें इन्होंने कहा कि लोगों में और उनके रिप्रेजेंटेटिव्स में एक कनेक्शन होना चाहिए, एक प्यार होना चाहिए, एक you know bond होना चाहिए। लास्ट जो थे वो थे मॉन्टेस्क्वे जी। इन्होंने क्या कहा, इन्होंने आइडिया दिया division of power within the government among legislative, executive and judiciary. आप कहोगे मैम ये तो डेमोक्रेसी में होता है, तो बेटा जी यहाँ पे रिपब्लिक ही लाने की बात की जा रही थी, मोनार्क को हटाने की बात की जा रही थी, या फिर मोनार्क के साथ साथ ये चीजें लाने की बात की जा रही थी कि भैया स्पिरिट ऑफ लॉज इन्होंने लिखी किताब और इसमें कहा कि पावर जो है वो तीन भागों में बढ़ जाए, ना कि सिर्फ एक ही राजा के हाथ में रहे। तो ये तीन फिलोसोफर्स और ये इनकी फिलोसफीज वेरी इंपॉर्टेंट। ये आइडियाज जो थे वो काफी ज्यादा फैलने लगे, लोगों ने इनके बारे में डिस्कस करना शुरू कर दिया कॉफी हाउसेज, सैलून्स वगैरह में। साथ ही साथ कुछ पर्सन जो थे इन बुक्स को चौराहे पे खड़े होके तेज तेज आवाज में पढ़ते थे ताकि जो भी अनपढ़ लोग हैं, कम पढ़े लिखे लोग हैं, वो भी इसको सुन पाएं, समझ पाएं और अमल कर पाएं। Spreading of ideas of freedom and news of further plans of Louis XVI to increase the rate of taxes and imposition of some other new taxes increase the anger among people. लेकिन अभी भी लोगों में गुस्सा यही छाया हुआ था कि भैया ये क्या हो रहा है, हमें सारे टैक्सेस क्यों देने पड़ रहे हैं, इतनी सारी बातें हो रही हैं, इतनी सारी फिलोसफीज आ रही हैं, कोई भी उन पे अमल क्यों नहीं कर रहा है। इसी के साथ आया आउटब्रेक ऑफ रेवोल्यूशन। इससे पहले मैं आपको बता दूं इसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस बनते हैं, दो तो मैंने बीच में बताए, एक इसमें आता है एक्सप्लेन थ्री स्टेट्स या एक्सप्लेन FRENCH SOCIETY, दूसरा आ जाता है what were the reasons of empty treasure in France.
तो ये आपसे पूछ सकते हैं एग्जाम में, ठीक है बच्चों। ये दो क्वेश्चन और पीछे मैंने आपको बताया है, राइट व्हाट फिलोसोफर स्टेटेड, पूरा एक्सप्लेन करना आ सकता है, what were the reason for subsistence crisis आ सकता है। ये चार क्वेश्चन इस पहले टॉपिक में से बनते हैं, ये चारों क्वेश्चन इस पहले टॉपिक में से बनते हैं, ठीक है बच्चों। क्लियर है फर्स्ट टॉपिक आपको? बिल्कुल। तो चलते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ, जो कि है the outbreak of revolution. This is the second topic of your NCERT. ठीक है बच्चों, अब क्या होगा? अब होगा रेवोल्यूशन, क्योंकि लोगों में आया हुआ था बहुत ही ज्यादा गुस्सा। लोगों में किसमें? थर्ड स्टेट वालों में, क्योंकि सारा का सारा टैक्सेस तो उन्हें पे करने पड़ रहे थे। In order to pass the proposal raises tax, uh, taxes, Louis XVI called an assembly the State General. क्या हुआ बच्चों, ऐसे ही नहीं बोल दिया जाता कि टैक्स बढ़ाओ और टैक्स बढ़ गए, नहीं, एक पूरा प्रोसीजर होता है जिसमें एक मीटिंग बिठाई जाती है, किसकी? स्टेट जनरल की। तो state general was a political body to which तीनों स्टेट्स को आना होगा, अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स भेजने होंगे। मोनार्क यहाँ पे अकेले डिसाइड नहीं कर सकते हैं। लास्ट टाइम ये हुई थी 1614 में और अब ये होने जा रही है 1789 के अराउंड, ठीक है ना। इतना टाइम बाद, 100 साल ही हो गए और उससे भी ज्यादा हो गए, तो ये अब होने वाली है, ठीक है। तो क्या हुआ, आओ पहले मैं आपको इसको फ्लो चार्ट से समझाती हूँ और फिर मैं आपको इसको पढ़ा हुआ भी बताती हूँ, रुको, क्योंकि फ्लो चार्ट से ना मुझे ऐसा लगता है कि बहुत इजीली बच्चे समझ पाते हैं, मैं भी समझ पाती थी तो आप भी समझ पाते होंगे। तो क्या हुआ, स्टेट जनरल्स की मीटिंग बुलाई गई। मेरी यार मैं कैसे लिखा 5, हाँ जी, फिफ्थ में 1789, ठीक है। अब क्या हुआ, इसमें तीनों स्टेट आए, फर्स्ट स्टेट, सेकंड स्टेट और थर्ड स्टेट। अब टोटल रिप्रेजेंटेटिव्स आए 1200, जिसमें से 300 from first state, 300 from second state and 600 from third state category. Yes, 300, 300, 600। अब क्या किया गया, मीटिंग के दौरान ऐसे चेयर्स लगी हुई थी प्रॉपर, यहाँ पे फर्स्ट स्टेट वाले बैठे, यहाँ सेकंड स्टेट वाले बैठे, और यहाँ पीछे खड़ा किया गया थर्ड स्टेट वालों को, बेइज्जती करी गई उनकी, तुम खड़े रहो। साथ ही साथ इन थर्ड स्टेट वालों में कौन-कौन नॉट अलाउड था, women, children और lower section of third estate. लेकिन आपको पता है 600 रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ यहाँ पे क्या और आया है? बताओ जरा कमेंट्स में, क्या लेके आए थे ये अपने साथ? जल्दी से टाइम स्टैम्प डालो और बताओ क्या लेके क्या आए थे ये अपने साथ। ये 600 लोग तो आ गए, ये लेके क्या आए थे? यस, ये अपने साथ लेके आए थे 40,000 लेटर्स, और इन लेटर्स में क्या थी? ग्रीवियंसेस। ग्रीवियंसेस का मतलब होता है शिकायतें, कि क्या क्या ये थर्ड स्टेट वाले फेस कर रहे हैं, ये सब ये यहाँ पे लेके आए थे बच्चों। चलो आओ पढ़ते हैं। On 5th May 1789, 300 representative from each first and second state, 600 from third state, total 1200 लोग आए। फर्स्ट और सेकंड स्टेट के लोगों को तो बिठाया गया और थर्ड स्टेट वालों को पीछे खड़ा कर दिया गया। रिप्रेजेंटेटिव जो थे वो एडुकेटेड थे और काफी ज्यादा खुशहाल थे। ये मानते थे कि फ्रांस में हर एक लोगों को क्या मिलना चाहिए, अधिकार मिलना चाहिए पार्टिसिपेट करने का in decision making. Peasants and labours, उनको तो आना अलाउड ही नहीं था, लेकिन उन्होंने अपने साथ 40,000 लेटर्स उनके साथ अपने ग्रीवियंसेस के भरे हुए, शिकायतों के भरे हुए were carried by representative of third estate according to principle of the monarch. अब मोनार्क पता क्या कहता था, बड़ा तेज था यार, कहता था वोटिंग होनी है, टोटल कहता था 3 वोट्स होंगे। 3 वोट्स कैसे समझ गए आप लोग? हाँ, फर्स्ट स्टेट मतलब first vote 1 vote, second vote and third vote. बताओ पागल बना रहे हैं यार ये तो, एक स्टेट का एक वोट दे रहे हैं तो ऑब्वियस ही बात है इन लोगों को प्रिविलेजेस मिले हुए हैं, ये दोनों मिला के टू इज टू वन का हमेशा रेशियो डालेंगे और हमेशा राजा जीत जाएगा, और वही होता आया। लेकिन इस बार जब ये 100, 150, सवा सौ साल बाद जब ये मीटिंग हुई तो थर्ड स्टेट वालों ने इसके प्रति आवाज उठाई। उन्होंने कहा थर्ड स्टेट वालों ने कि भैया 1 स्टेट 1 वोट नहीं चलेगा, 1 रिप्रेजेंटेटिव 1 वोट दो। राजा ने मना कर दिया। वो लोग वही सभा छोड़ के चले गए। उसी टाइम उठे, उठे तो थे ही, खड़े तो वही थे, निकल गए डोर से बाहर। तो लुई सिक्सटीन ने रिजेक्ट कर दिया, जिसकी वजह से सब लोग walked out of the assembly in the protest, वो चले गए। है ना मस्त। तो इस पूरी स्लाइड में से क्वेश्चन क्या बनता है? Explain the meeting of estate general. ठीक है, चलो जी, अब क्या हुआ, शांत बैठ गए ये लोग? नहीं, 5 मई के बाद 20 जून को ये दोबारा मिले। कहाँ मिले बच्चों? ये मिले एक इंडोर टेनिस कोर्ट में वर्सलीज के ही, जहां पे इन्होंने नेशनल असेंबली बनाई और शपथ ली कि हम यहाँ से तब तक नहीं जाएंगे जब तक हमें हमारे सारी डिमांड्स पूरी नहीं की जाती हैं। तो इन लोगों ने ये शपथ खाई और उस इंडोर टेनिस कोर्ट में एकत्रित हो गए। You know what, who were leading them? They were led by Mirabeau and Abbe Sieyès. You know what, who they were? They were, Mirabeau belonged to noble family, so they were from, he was from second estate, and Abbe Sieyès was a priest to the church, so he was from first estate. कितनी अच्छी बात है, थर्ड स्टेट वालों के प्रोटेस्ट में लीड कर रहे हैं उन्हें फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट वाले, क्योंकि वो भी जानते हैं कि थर्ड स्टेट वालों के साथ गलत हो रहा है, and that's why they are motivating them. उठो, क्यों बर्दाश्त कर रहे हो, जाओ जाके लड़ो, प्रोटेस्ट करो, ये करो वो करो। तो they are motivating them. In spite of that they believed in the need of privilege free society. उन्होंने कहा भैया ये जो प्रिविलेजेस मिले हुए हैं ना, ये नहीं मिलने चाहिए। There they delivered powerful speeches regarding the need of new constitution and equal opportunity. इन्होंने कहा कि भैया बहुत, uh, you know, speeches दी कि हमें नेशनल असेंबली चाहिए। एबीसीज ने तो एक पैम्फलेट भी लिखा, one marker question, what is, what the third estate is, क्या है थर्ड स्टेट, इसके ऊपर पूरा इन्होंने टिप्पणी लिखी, पैम्फलेट लिखा कि हम तो इन्हें कुछ समझते ही नहीं है, बल्कि ये लोग तो, अच्छा आप लोग सोचते होंगे कि क्लर्जीज और नॉबिलिटीज का क्या मतलब, ये लोग तो, अ, क्यों थर्ड स्टेट वाले चले नहीं जाते यहाँ से। तो बेटा पूरा फ्रांस में फर्स्ट और सेकंड स्टेट वालों की परसेंटेज वाज जस्ट 10% अराउंड, बाकी थर्ड स्टेट वाले लोग ही थे मेजोरिटी में। हाँ जी, अभी आ गया वही वाला पोर्शन जो हमने शुरुआत में पढ़ा था। That very year harvest was badly affected because of severe winter. बहुत ठंड पड़ी, हार्वेस्टिंग खराब हो गई, प्राइस ऑफ ब्रेड बढ़ गया, होर्डिंग करने लगे लोग। देखो बच्चों बहुत शाणे होते हैं लोग। फॉर एग्जाम्पल मैं बताती हूँ, प्याज 10 रुपए किलो चल रहा है, बेच रहे हैं बेच रहे हैं, पीछे पता चला फसल ना खराब हो गई है, तो प्याज महंगा आने वाला है मार्केट में। जितना भी लॉट बचा होता है वो होर्डिंग कर लेते हैं, गोडाउन में रख लेते कि जब प्याज का दाम बढ़ेगा हम ये प्याज तब मार्केट में निकालेंगे। हमने खरीदा हुआ है इसको पाँच रुपए किलो पे, दस पे बेच रहे थे, हम इसको सत्तर अस्सी पे बेचेंगे तो कितना प्रॉफिट कमाएंगे। तो लोगों ने होर्डिंग करनी शुरू कर दी। One day after long hours औरतों का सब्र का बांध टूट गया और लड़ाई हो गई। उसी समय पेरिस में ट्रूप्स आ गए जहाँ पे क्राउड को उनने डिस्ट्रॉय कर दिया और ये अफवाह फैली कि वो क्रॉप्स भी डिस्ट्रॉय कर देंगे। और वैसे ही खाने की बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई पड़ी थी जिसकी वजह से लोग तो बहुत डर गए और इसी की वजह से वो स्टॉर्मिंग वर्साइल वाला प्रोसेस हुआ। मैंने कहा था ना एक्सट्रैक्ट है, आएगा, लो आ गया। 14 जुलाई 1978, ये गलत है, सॉरी टाइपिस्ट की मिस्टेक है। Agitated crowd stormed and destroyed the Bastille. In the countryside, rumors आ चुके थे कि ये लोग तो ओपन फायर करेंगे, ये लोग क्रॉप्स को उड़ा देंगे। Freedom of the press, opposing views of events could be expressed. Caught in a frenzy, fear peasants in several districts seized hoes and pitch. इन्होंने अपने ना यूं वो होते नहीं है ऐसे एक्सी होती है, चेतक्स, प्लो वाला, हो वाला, ये सारे जो इक्विपमेंट्स होते हैं फार्मिंग के, वो छुपा दिए इन्होंने कि भैया ट्रूप्स आएंगे हमारी फार्मिंग को डिस्ट्रॉय कर देंगे, तो ये उन्होंने सारे छुपा दिए। अब records of manorial dues were set on fire. बहुत सारे लोग जो थे वो मारे गए, बहुत सारे नोबल मैन और क्लर्जी जो थे वो भाग गए क्योंकि उन्हें पता चल गया कि अब तो भैया दंगे होने वाले हैं। लुइस सिक्सटीन को फाइनली सरेंडर करना पड़ा कि भैया ये क्या कर रहा है, इसने सारे के सारे you know पैसा भी बर्बाद कर दिया। अब इन्होंने क्या किया, नेशनल असेंबली की बातों को मान लिया। 20 जून को मिले थे, 4 अगस्त को ये बातें मानी गई, टैक्सेस वाली, प्रिविलेजेस वाली। प्रिविलेजेस जो थे वो नोबिलिटी और क्लर्जीज के अबॉलिश कर दिए गए। चर्चिस के द्वारा जो लैंड ओन की जाती थी वो सारी बेकार कर दी गई, कन्फिस्टिकेट कर दी गई और वहाँ बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बना दी गई जिससे पैसा अर्न होगा, एनवायरनमेंट, काम धंधा शुरू किया गया, मतलब जिससे उनको 2 बिलियन लिवरे का सरकार को प्रॉफिट भी हुआ। इसके बाद France become a constitutional monarchy. What is a constitutional monarchy मैं बता देती हूँ, लेकिन पहले कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या होता है, संविधान। और संविधान कहाँ आता है, कहाँ आता है संविधान? जहाँ पे डेमोक्रेसी होती है मेरी जान। मोनार्की राजा का राज, ठीक है। आओ पढ़ते हैं। 1791 में नेशनल असेंबली बन गई। Main objective one marker question क्या था उसका? To limit the power of monarch. Monarchy की पावर्स पे थोड़ी रोक लगाओ, लिमिट लगाओ।
These powers, instead of being concentrated in hands of one person, were now separated and assigned to different institutions. देखो मोनार्की का मतलब होता है सिर्फ ये ताज, एब्सोल्यूट रूल ऑफ किंग, लेकिन इसका मतलब होता है संविधान के साथ साथ राजपाट, यानी कि वो प्रोसेस भी चलेगा जो डेमोक्रेसी में चलता है, लेकिन राजा भी होगा, लेकिन लिमिटेड पावर के साथ। तो यहाँ पे आ चुकी थी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। फ्रांस एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन गई। There were two types of citizens, active citizen and passive citizen. Active citizen वो सिटीजन्स थे बच्चों जो क्या करते थे, वोट देते थे। और ये कौन होते थे? ये होते थे 25 साल से ऊपर के लोग, आदमी, और जो अपने 3 दिन के वेजेस के बराबर टैक्स पे कर रहे होते थे, वो होते थे एक्टिव सिटीजन्स। और बाकी सारे बचे हुए पैसिव, विमेन, बच्चे, अ, 25 साल से कम के आदमी जो टैक्स पे नहीं कर रहे वो आदमी। तो सिर्फ और सिर्फ एक्टिव सिटीजन्स के पास राइट टू वोट था। क्वेश्चन आता है difference between active and passive citizens. ठीक है बच्चों, Active citizens had to elect electors, electors had to elect National Assembly and judiciary from among them. तो पूरा एक प्रोसेस बन गया कि भैया क्या करेंगे, एक्टिव सिटीजन्स क्या इलेक्ट करेंगे, इलेक्टर्स को, कि कौन you know बनेगा नेता। फिर नेशनल असेंबली बनेगी, उससे जुडिशरी बनेगी। नेशनल असेंबली क्या करेगी, किंग के ऊपर कंट्रोल होगा, लेकिन किंग के पास एक वीटो पावर थी। क्या वीटो पावर थी उसके पास? कि वो नेशनल असेंबली के किसी भी लीडर्स को डिसमिस कर सकता है या इनरोल कर सकता है। तो जहां उसको लगेगा कि ये ज़्यादा ही मेरे पे रोक लगा रहा है, वो उसको हटा देगा। क्वालिफिकेशन क्या होगी एक इलेक्टर की और नेशनल असेंबली की? एक ऐसा आदमी जो हाईएस्ट टैक्स पेयर होगा और 25 ईयर से ऊपर का होगा और आदमी होगा, वही क्या बनेगा, इलेक्टर बनेगा। Highest tax payer, tax payer तो वो हो गए ना जो आपके एक्टिव सिटीजन जो वोट कर पा रहे हैं, लेकिन जो बनेगा इलेक्टर वो कौन होगा, हाईएस्ट टैक्स पेयर्स में से होगा। ये पूरा प्रोसेस बन गया। देखो पॉलिटिकल सिस्टम ये बन गया। Active citizen about 4 million of population of 28, 28 million में से सिर्फ 4 मिलियन एक्टिव सिटीजन्स थे। पैसिव सिटीजन के पास कोई वोटिंग राइट्स नहीं थे। 3 मिलियन आदमी थे, बाकी तो विमेन, चिल्ड्रन और यूथ तो थे ही जो 25 साल से नीचे के। तो ये लोग क्या करेंगे, एक्टिव सिटीजन वोट करेंगे जज बनाने के लिए, और यहाँ से भी ये इलेक्टर्स को चूज करेंगे, इलेक्टर्स वोटर्स को नेशनल असेंबली को चूज करेंगे, नेशनल असेंबली किंग को कंट्रोल करेगी, लेकिन किंग को पास वीटो पावर भी है और इनके पास मिनिस्टर्स को चूज करने का अधिकार भी है, और यहाँ ये जुडिशरी बनी हुई है जो एक्टिव सिटीजन ही चूज करेगी। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है।
Constitution began with the declaration of rights to man and citizen. अब ये क्या है, ये भी आ जाता है। अब क्या किया गया, कुछ राइट्स प्रोवाइड किए गए, जैसे हमारे देश में फंडामेंटल राइट्स होते हैं ना, वैसे ही कुछ राइट्स प्रोवाइड किए गए हमारे देश को, हमारे देश को नहीं फ्रांस को। Right to life, right to freedom of speech, freedom of opinion, equality before law, इन सबको नेचुरल एंड इनअलाइनेबल राइट कहा गया। इनअलाइनेबल जो आपसे कोई छीन ना सके। मेरी हिंदी बड़ी खराब है यार, छीन ना सके। हाँ, एवरी सिटीजन के पास ये राइट होंगे बाय बर्थ और कोई भी इनसे नहीं छीन सकता इसको। सिर्फ और सिर्फ स्टेट के पास ड्यूटी होती थी इनको प्रोटेक्ट करने की। ये देखो, ये इमेज है ना, ये प्रियम्बल है इसका, ये सारी बातें लिखी हुई हैं। ये महारानी जी बैठी हुई हैं दो यहाँ पे, female allegories of France. What were allegories? जैसे हमारे हिंदुस्तान की भारत माता एक एलिगोरी है और वैसे ही फ्रांस की मेरियन नाम की एक एलिगोरी थी। तो सिंबल्स क्या थे? बहुत सारे लोग जो थे वो पढ़ नहीं सकते थे, लिख नहीं सकते थे, जिसकी वजह से इनके लिए क्या बनाए गए, सिंबल्स बनाए गए। इन सिंबल्स में जो लोग नहीं पढ़ लिख सकते वो भी इन सिंबल्स को पढ़ के आइडेंटिफाई कर लेंगे कि वो कहना क्या चाह रहे हैं। तो ये आपकी एनसीईआरटी आप खोले हुए होंगे तो सिंबल्स आपके हैं। लेकिन इससे पहले मैं एक बात डिस्कस करना चाहूँगी आपसे, सिंबल्स तो डिस्कस करने लगी हूँ कि हम लोग we are running a paid batch on our science and fun की ऐप पे। ये चैप्टर आपने मुझसे अभी पढ़ा, ये और डीप में with all the extra questions with answer. यहाँ तो मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन बता रही हूँ, वहाँ विद आंसर्स, डिटेल्ड पीपीटी, साथ ही साथ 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 एमसीक्यूज, पेड बैचेस में हर वीकली टेस्ट हो रहा है, साथ ही साथ हैंड रेज के ऑप्शन के साथ आप मुझसे डाउट ले सकते हैं। या तो रिकॉर्डेड फॉर्म में आप मुझसे डाउट नहीं ले पा रहे हैं, लेकिन वहाँ पे माइक में आप बोलेंगे, मैं सुनूँगी और आपके डाउट्स लूँगी। तो ये सारे फीचर्स के साथ हमारा पेड बैच चल रहा है हमारे science and fun की ऐप पे, जहाँ नाइन्थ वालों के लिए यानी कि आप लोगों के लिए न्यूटन्स बैच है जो 3000 कॉस्ट करता है, लेकिन अभी फिलहाल 1499 का है। और उस पे भी मेरे व्लॉग चैनल जो मेरा द घई फैमिली का है उसके ऊपर एक कोड मिला है मुझे, घई ट्वेंटी, जिसपे आपको फ्लैट 20% ऑफ मिलेगा इस अमाउंट पे भी, 1499 पे भी। तो अगर आप 1499 पे, अ, 20% लगाते हैं तो क्या हो गया, 1199। ओ माय गॉड, ये हो जाएगा 1199। और भाई बच्चे ये पूरे साल का है, इसमें आपको maths, science by Ashu sir completely, chemistry, physics, biology सब कुछ आशु सर से, SST, इंग्लिश, ये सब आपको मिलने वाला है वहाँ पे पूरे साल के लिए। लाइव, यस लाइव, ये तो मैं बताना ही भूल गई। टीटीएस में वहाँ क्लासेस चलती हैं फोर टू फाइव मेरी SST की, तीन से चार मैथ्स की, एम डब्ल्यू तीन से चार साइंस की, सॉरी टीटीएस में मैथ्स की, एम डब्ल्यू एफ में तीन से चार, चार से पाँच इंग्लिश की। तो ये सारी क्लासेस वहाँ पे आपको मिलने वाली हैं। बीच बीच में टेस्ट आपको मिलने वाले हैं, असाइनमेंट्स आपको मिलने वाले हैं, और ये सारी चीज़ें सेम टेंथ वालों के लिए, आपके भाई बहन हो तो सेम चीज़ें, सेम प्राइस, सेम ग्यारह सौ निन्यानवे कोड यही है। तो ये आप लोग परचेज कर सकते हो। वहाँ पे अगर आपका लाइव मिस भी हो जाती है तो you will having a option of taking recorded session. Sundays को हम डाउट सेशंस रखते हैं। ये सारे बेनिफिट्स के साथ आप वहाँ पे हमसे जुड़ सकते हैं, जहाँ हम ये और डीप तरीके से पढ़ा रहे हैं। देखो ना, इस लेक्चर में आई थिंक ये फोर्टी फाइव मिनट्स एक घंटे का लेक्चर जाएगा, इसमें दो टॉपिक हो गए, लेकिन इस चैप्टर को पेड बैच में एक ही टॉपिक पे पूरी एक घंटे की क्लास लगाई जाती है, तो पूरा डिटेल में होता है वहाँ पे। यहाँ पे भी कराते तो हम सभी हैं, लेकिन और डिटेल में अगर आपको करना है with question answers, with MCQs, with assertion reason, तो आप हमारा पेड बैच ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए वापस चलते हैं हमारे सिंबल्स की तरफ। ये कुछ पॉलिटिकल सिंबल्स हैं जो बनाए गए अनपढ़ लोगों के लिए, इलिटरेट लोगों के लिए। First one is the broken chain. ये ब्रोकन चेन क्या दिखा रही है बच्चों? फ्रीडम दिखा रही है कि आप फ्री हो। नेक्स्ट इज ये बंडल्स, ये रॉड्स बंडल्स का, अगर आपको यहाँ क्लियर नहीं दिख रहा है आप अपनी एनसीईआरटी में देख सकते हैं। ये दिखा रही है यूनिटी स्ट्रेंथ, एक होगी तो वीक होगी, लेकिन अगर सब इकट्ठी हो जाएंगी तो भैया ये क्या हो जाएंगी, पावरफुल हो जाएंगी। तो unity strength. ला second is, third is, sorry, ये जो ट्रायंगल है इसमें से आंख निकल रही है। जैसे कि जब बादल घिरे होते हैं उसमें से सन रोशनी फेंकता है, सूर्य रोशनी फेंकता है, वैसे ही ये एक उम्मीद की किरण है। नेक्स्ट इज स्केप्टर, ये रॉयल पावर दिखाता है, पकड़ के रखो भैया। यह है snake biting its own tail, eternity, life long आप रहोगे। ये कैप दिखाता है उन लोगों को जो कभी स्लेव रहे हैं और अब फ्री हो गए हैं। स्लेव मतलब होता है गुलाम। फिर आते हैं ये blue white red national colours of France. ये नेशनल कलर है फ्रांस के। बाद में जब रॉयल फ्लैग चेंज हुआ वो भी इन्हीं कलर्स में चेंज हुआ। विंग्ड विमेन का मतलब होता है कि भैया हम लॉ बना रहे हैं, personification of law. Last is the law tablet. इसमें सारे के सारे लॉज लिखे हुए हैं, प्रियम्बल लिखा हुआ है, राइट्स लिखे हुए हैं जो हर एक इंसान के लिए नेचुरल है एंड इनअलाइनेबल है, उनसे छीन नहीं सकते। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, वन मार्क के इसमें से कई क्वेश्चंस निकलते हैं, तो ये आपको ज़रूर करनी है बच्चों। इसी के साथ हमारा ये पूरा लेक्चर ऑफ फर्स्ट, जिसमें हमने फर्स्ट और सेकंड टॉपिक ऑफ एनसीईआरटी किया, होता है ख़त्म। आई होप आपको सब कुछ क्लियर होगा। नहीं है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर डाउट्स पूछना। नेक्स्ट लेक्चर आने से पहले तीन सवाल लिख रही हूँ, वो आप मुझे कमेंट्स में देते देते जाना। पहला सवाल है आपका बच्चों, ये मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। हाँ, who was the king of France? कितना इजी है ना। सेकंड, कब आई नेशनल असेंबली? थर्ड, फर्स्ट और सेकंड स्टेट के लोगों को क्या कहते थे? ये तीन क्वेश्चंस आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसकी पीपीटी आपको मिल जाएगी science and fun की ऐप पे, जो प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पे अवेलेबल है, वहाँ फ्री सेक्शंस में आपको इसकी पीपीटी मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, जो science and fun nine tenth के नाम से है, या इलेवेंथ भी आगे पता नहीं, उसके नाम से है, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ मैं डेट्स की पीपीटी, इवेंट्स की पीपीटी, फ्लो चार्ट्स की पीपीटी, माइंड मैप्स की पीपीटी भेजती रहती हूँ, तो वहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं टेलीग्राम पे science and fun के, और साथ ही साथ ऐप पे आपको ये पीपीटी मिल जाएगी। I hope you like today's session. See you all in the next session of French Revolution. Good bye.